दोस्तों हम हमारे Android phone में typing का use बहुत ही ज्यादा करते हैं चाहे वो social media के लिए हो चाहे वो chatting के लिए हो या फिर चाहे हम कुछ notes लिखते हो ऐसे में हम सोचते हैं कि कितना अच्छा होता अगर हम हमारे regional language में भी typing कर पाते आप इस वीडियो को देखते रहे और मैं आपको बताऊंगा कि आप ऐसा बढ़ी ही आसारी से कैसे कर सकते हैं नवश्कार दोस्तों मेरा नाम है गौरव आप देखने टेक्निकल गुरू जी चलिए शुरू करते हैं दोस्तों वैसे दो प्ले स्टोर पे इसके लिए बहुत सारी apps अवेलिबल हैं लेकिन आज जिस app के वारे मैं आपको बताने वाला हूँ उस app में आप 10 हिंदुस्तानी भाषाओं का यूज़ कर सकते हैं अब इसको यूज़ कैसे करते हैं और यह आपके कैसे काम आ सकती है जानते हैं इस बारे में प्ले स्टोर पे जाईए और आप इधर सर्च कीजिए Google Indic Keyboard तो आप लिखिए Google Indic Keyboard अब सर्च कर लेदे हैं देखिए पहला रिजल्ट आयाता है Google Indic Keyboard का आप इसको इंस्टॉल के लेजिए Google की अप्लिकेशन है पहले इसका नाम था Google Hindi Input उन्होंने अभी इसको अपडेट किया है और अब यह बन चुका है Google Indic Keyboard तो चलिए इंस्टॉल हो जाता है अभी जल्दी से डाउनलोड होने क कीबोर्ड तो आप इसको OK कीजिए सेटिंस में जाएंगे अपने आप यहां पर तो देखिए इसको आफ किया हुआ है आप इसको यहां कर लिजिए यह आप से पूछता है अटेंशन तो आप इसको OK कर दीजिए इनेबल हो चुका है फिर यह बोलता है सलेक्ट Google Indic Keyboard आप इस पर भी क्लिक कीजिए और आप यहां से देखिए लिस्ट आजाएगी इसके इंदर सबसे उपर लिखावा है Google Indic Keyboard का आप इस पर क्लिक करके सलेक्ट कर लिजिए फिर यह बोलता है Select Languages आप इस पर क्लिक कीजिए और यह आपको option देता है कि आप कोई भी एक मतलब अप से पूछता है कि कैसा Color Mode को चाहिए Keyboard का Black चाहिए White चाहिए तो मैं Black चूज कर लेता हूं या White कर लेते हैं Next करते हैं और यह आपको एक option देता है कि इस Keyboard को इंप्रूव करने के लिए क्या आपने डेटा को आप भेजना चाहेंगे Google के Server पर तो मैं इसको भी Enable कर देता और यह Done हो जाता है अब देखिए for example कि आप जाते हैं Messages में आप खोलते हैं कोई भी एक Chat Head अब यहाँ पर जो Keyboard आप देखेंगे तो यह Google का Indic Keyboard है अब अभी देखिए आप यहाँ पर A, B, C जो है वो Highlight हो चुका है इसका मतलब जो है आप अभी English में लिखेंगे मैं जिता हो मान लिजी नमस्कार आप यह देखिए यह नमस्कार आ गया अब मान लिजी ए कि मुझे वापिस से English पर जाना है तो मैंने वापिस से ABC पर क्लिक कर दिया है मैं लिखेंगे तो कैसे हो फिर मैं इस पर गड़ दिया आप यह देखिए अब इसमें भी आपके पास में तो आपको तीन ओप्शन देगा या तो आप नॉर्मल लिख सकते हैं मतलब इंग्लिश में और आपको हिंदी में चपावा आ जाएगा या अगर आप इस पर क्लिक कर देते हैं तो आपको देखिए इस टाइप से कीबोड का लेयाओट मिल जाएगा थोड़ा मुश्किल होता हूँ क्या तो मैं लिखता हूँ आदा क्या या तो देखिए क्या छप गया है अपने आप तो आप इसमें ऐसे अपने हाथ से भी हिंदी लिख सकते हैं अगर आपको लेंग्वेज चेंज करने हैं उसके लिए आप क्या करेंगे उसके लिए आप इस पर जाएगे वापिस देखिए कोने में आपको यहां पर एक लेंग्वेज का निशान मिल रहा है आप इस पर क्लिक कीजिए तो यह आपके सामने पूरी लिस्ट लेकर आजाएगा कि आपको आप कौन से लेंग्वेज में लिखना है तो मान लिखता हूँ गुजराती में तो मैं गुजराती कर बीच में तो बस एक बार इतर दबाएगे तो आप इंग्लिश में आ जाएंगे एक बार इतर दबाएंगे तो आप अपनी रिजनल लेंग्वेज में आ जाएंगे तो दोस्तों यह था Google Indie Keyboard एक छोटी से अप्लिकेशन जिसकी मदद से आप अलगले लेंग्वेज में टा अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो आप जरूर से इसको लाइक और शेर केजिए अगर आपका कोई भी सवाल या सुझाव हो तो नीचे कमेंट रहा ना भूलिएगा और अगर आपने टेकनिकल गुरूजी को भी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस लाल बटन प मत्रों